Exam Warrior के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान का भूगोल और हमारा पहला टॉपिक रहेगा rajasthan ki sthiti aurvistar। ठीक है, तो हम सबसे पहले विश्व में हमारे राजस्थान की स्थिति क्या है वो देख लेते हैं। तो हम पहले बनाते हैं विश्व का ग्लोब। ठीक है, और विश्व को दो भागों में बांटती है एक रेखा जिसका नाम है भूमध्य रेखा, जो कि जीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है। ये विश्व को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है। एक होती है देशांतरीय रेखा है, जो कि ये है जीरो डिग्री देशांतरीय रेखा, जो कि जो विश्व को बांटती है पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में। और जीरो डिग्री देशांतरीय रेखा को ग्रीनविच रेखा, प्रधान मध्याह्न रेखा या प्रधान याम्योत्तर रेखा भी कहते हैं। हमारा राजस्थान स्थित है यहाँ पे। ठीक है, तो अक्षांशीय दृष्टि से तो हमारा राजस्थान हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध में और देशांतरीय दृष्टि से हो जाएगा पूर्वी गोलार्ध में। और पूरे ग्लोब की दृष्टि से हमारा राजस्थान कहाँ पे आ जाएगा? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। ठीक है, और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं 180 डिग्री देशांतरीय रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। कुल अक्षांशीय रेखाएं कितनी है? 181। कुल अक्षांशीय रेखा यानी कि ये वाली रेखाएं कितनी है? 181 है। ठीक है, कुल देशांतरीय रेखाओं की संख्या, तो ये वाली रेखाओं की संख्या कितनी है? 360 है। आगे बढ़ते हैं हम कि एशिया महाद्वीप में हमारे राजस्थान की स्थिति क्या है। तो एशिया महाद्वीप में हमारे राजस्थान की स्थिति देखने से पहले हम पहले मैप देखना देख लेते हैं। प्लस का साइन करना है और जो हमारा सिर होता है, सिर की तरफ होता है उत्तर, जहाँ पे हमारा पैर होते हैं वहाँ पे होता है दक्षिण, हमारे राइट हैंड की तरफ होता है पूर्व और हमारे लेफ्ट हैंड की तरफ होता है पश्चिम। ठीक है, तो ये है एशिया महाद्वीप। ठीक, एशिया महाद्वीप में यहाँ पे प्लस का साइन करते हैं। यह हो जाएगा ईस्ट, ये हो जाएगा वेस्ट, ये हो जाएगा नॉर्थ, ये हो जाएगा साउथ। तो अब इसमें हमारा राजस्थान है इस जगह पे। तो हमारा राजस्थान एशिया महाद्वीप में किस आ, किस तरफ आएगा? तो दक्षिण पश्चिम में, यानी कि हमारे राजस्थान की स्थिति एशिया महाद्वीप में कहाँ है? दक्षिण पश्चिम में है। ठीक है, इसके लिए कुछ नोट्स हमने रख रखे हैं ये वाले। अक्षांशीय दृष्टि से राजस्थान की स्थिति है उत्तरी गोलार्ध में, देशांतरीय दृष्टि से राजस्थान की स्थिति है तो पूर्वी गोलार्ध। विश्व ग्लोब में राजस्थान की स्थिति क्या है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। और एशिया महाद्वीप में राजस्थान की स्थिति क्या है? तो दक्षिण पश्चिम में है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि भारत में हमारे राजस्थान की स्थिति क्या है। अभी हमने मैप देखा कि प्लस का साइन करना है, तो प्लस का साइन किया। ठीक है, ये वाला, तो ये हो जाएगा इसका ईस्ट, ये हो जाएगा वेस्ट, ये हो जाएगा नॉर्थ, ये हो जाएगा साउथ। तो अब हमारा राजस्थान की स्थिति भारत में कहाँ है? तो भारत में यह रहा हमारा राजस्थान। तो भारत में राजस्थान की स्थिति क्या हो जाएगी? उत्तर पश्चिम में। ठीक है, भारत में राजस्थान की स्थिति क्या है? उत्तर पश्चिम में। ठीक, आगे बढ़ते हैं कि सूर्य के सापेक्ष राजस्थान की स्थिति क्या है। ठीक है, सूर्य के सापेक्ष राजस्थान की स्थिति देखने के लिए सबसे पहले बनाते हैं हम ये वाला ग्लोब।
ठीक है, पृथ्वी को दो भागों में कौन सी रेखा बांटती है? तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा यानी कि भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा के साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में एक और रेखा गुजरती है जिसका नाम है कर्क रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा। ये जो कर्क रेखा है वो राजस्थान के डूंगरपुर और बांसवाड़ा में गुजरती है। ठीक है, तो ये है हमारे राजस्थान की स्थिति। ठीक है, तो जिस दिन सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है और वो दिन है 21 जून। 21 जून के दिन सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है। इस दिन राजस्थान में सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रातें होंगी और इस दिन सबसे छोटी परछाई कर्क रेखा पे जो बनेगा वहाँ पे बनेगी। ठीक है, और इस दिन को बोलते हैं कर्क संक्रांति। और जैसे भूमध्य रेखा के दक्षिण में आते हैं साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में एक और रेखा गुजरती है जिसका नाम है मकर रेखा। जिस दिन सूर्य यहाँ पे होगा सीधा चमकेगा, यानी कि यह दिन है बाईस दिसंबर के दिन, बाईस दिसंबर, इसको बोलते हैं मकर संक्रांति। ठीक है, बाईस दिसंबर के दिन मकर रेखा पर सूर्य सीधा चमकता है और इस दिन हमारे राजस्थान में सबसे तिरछी किरणें पड़ेंगी, यानी कि मकर कर्क रेखा पर सबसे तिरछी किरणें पड़ेंगी। तो इस दिन हमारे राजस्थान में सबसे छोटा दिन, सबसे बड़ी रातें होंगी। ठीक है, और सबसे बड़ी परछाई बनेगी। ठीक, और एक और स्थिति होती है कि सूर्य जब नॉर्थ पोल पे होगा और सूर्य जब साउथ पोल पे होगा तब क्या होगा? तो जब सूर्य नॉर्थ पोल पे होगा, नॉर्थ पोल पे सूर्य कब होगा? 21 मार्च के दिन। 21 मार्च के दिन सूर्य नॉर्थ पोल पे होगा और इस दिन को बोलते हैं वसंत विषुव। बसंत विषुव, इस दिन विश्व में दिन और रात की अवधि बराबर होगी। और एक स्थिति होती है साउथ में, साउथ को बोलते हैं शरद विषुव के दिन, ये होता है तेईस सितंबर के दिन। इस दिन सूर्य साउथ विश्व यानी कि दक्षिण में सीधा चमकता है। ये स्थिति, इस स्थिति को बोलते हैं शरद विषुव और इसमें भी विश्व में दिन और रात बराबर होते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं राजस्थान की स्थिति और सबसे देखते हैं, पहले देखते हैं अक्षांशीय विस्तार, राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार। ठीक है, तो अक्षांशीय विस्तार शुरू होता है तेईस डिग्री तीन उत्तरी अक्षांश से, तेईस डिग्री तीन उत्तरी अक्षांश, ये वाला है तेईस डिग्री तीन उत्तरी अक्षांश, तेईस डिग्री तीन उत्तरी अक्षांश से, और ये वाला गांव कौन सा है? बोरकुंडा। बोरकुंडा गांव कहाँ पे पड़ता है? बांसवाड़ा। ठीक है, तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह, तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश। और यहाँ पे एक गांव पड़ता है जिसका नाम है कोणा। कोणा गांव कहाँ पे पड़ता है? गंगानगर में। तो राजस्थान की अक्षांश विस्तार कितना है? तीस डिग्री तीन से तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह के मध्य में। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक विस्तार कितना है? उत्तर से दक्षिण की लंबाई है राजस्थान की 826 किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 826 किलोमीटर है। और अक्षांश से विस्तार हो जाएगा सात डिग्री नौ अक्षांश, सात डिग्री नौ अक्षांश के मध्य में अक्षांशीय विस्तार है। ठीक है, हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार क्या है। तो तेईस डिग्री तीन से तेईस डिग्री तीन उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश के मध्य में राजस्थान सात डिग्री नौ अक्षांशों के मध्य में स्थित है। राजस्थान का उत्तरीतम बिंदु है कोणा गांव गंगानगर और राजस्थान का दक्षिणतम बिंदु है बोरकुंडा बांसवाड़ा। और राजस्थान के उत्तर से राजस्थान के उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितने? 826 किलोमीटर। ठीक है, तो अब हम देखते हैं देशांतरीय विस्तार। देशांतरीय विस्तार शुरू होता है उनसत्तर डिग्री उनसत्तर डिग्री तीस पूर्वी देशांतर से, ये वाला उनसत्तर डिग्री तीस पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य में। ठीक है, तो राजस्थान का पश्चिमतम बिंदु हो जाएगा कटरा गांव जैसलमेर, ये वाला कटरा गांव जैसलमेर, और पूर्वीतम बिंदु हो जाएगा सिलाना गांव धौलपुर, सिलाना गांव धौलपुर में। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी हो जाएगी? ये वाली आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर, eight six nine kilometre. Rajasthan की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी? एट सिक्स नाइन किलोमीटर। और कितने देशांतरों के मध्य में विस्तृत है? तो आठ डिग्री सैंतालीस अक्षांशों के मध्य में हमारा राजस्थान का विस्तार है। ठीक, अगला देखते हैं कि राजस्थान का मध्यवर्ती देशांतर कौन सा है और राजस्थान का मध्यवर्ती अक्षांश कौन सा है। ठीक है, तो राजस्थान का मध्यवर्ती अक्षांश देख लेते हैं। राजस्थान का मध्यवर्ती अक्षांश होगा यहाँ से लगा करके ये वाली रेखा, तो राजस्थान का मध्यवर्ती अक्षांश है सत्ताईस डिग्री अक्षांशीय रेखा। ये सर्वाधिक जिलों में से भी गुजरती है। ठीक है, और एक रेखा आती है उत्तर से दक्षिण, ये वाला होती है, इसको बोलते हैं देशांतरीय रेखा। और राजस्थान की जो मध्यवर्ती देशांतर है वो कौन सा है? सेवेंटी फोर डिग्री देशांतर रेखा राजस्थान की मध्यवर्ती देशांतरीय रेखा है। ठीक है दोस्तों, और एक रेखा गुजरती है यहाँ से इस तरफ, जो कि है सत्तर डिग्री देशांतरीय रेखा। ये केवल और केवल राजस्थान के जैसलमेर से ही गुजरती है। ठीक है, राजस्थान किसी अन्य जिले से नहीं गुजरती है, ये केवल और केवल राजस्थान से जैसलमेर से ही गुजरती है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं हम राजस्थान की सीमाओं के बारे में। तो राजस्थान की जो टोटल सीमा है वो है पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर। राजस्थान की टोटल सीमा कितनी है? पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर। ठीक है, पाँच हज़ार नौ सौ बीस में से दो भाग हैं, अंतर्राष्ट्रीय और राज्य। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, एक हज़ार सत्तर किलोमीटर अंतर्राज्यीय सीमा है, और चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर वो है वो है अंतर्राज्यीय सीमा। तो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर जो रेखा है अंतर अंतर्राष्ट्रीय वो लगती है उसकी पाकिस्तान के साथ। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं ये अंतर्राज्यीय सीमा वाली। ठीक है, ये तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की प्रारंभ होती है हिंदूमल कोट गंगानगर से लगा करके ये वाली पूरी रेखा, जिसको हम बोलते हैं रेड क्लिफ रेखा। इसका निर्धारण सर आइवर रेडक्लिफ के द्वारा किया गया था, इसलिए इसको बोलते हैं रेड क्लिफ रेखा। कब किया गया था? पंद्रह सौ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन, ठीक है। और ये रेखा शुरुआत होती है हिंदूमल कोट गंगानगर से लगा करके बलगांव बाड़मेर तक। राजस्थान के कितने जिले इसके अंतर्गत आते हैं? गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। सर्वाधिक सीमा राजस्थान की जो लगता है वो किसकी है? चार सौ चौंसठ किलोमीटर लगती है जैसलमेर की, ठीक है। उसके बाद लगती है बाड़मेर की 228 किलोमीटर, इसके बाद गंगानगर 210 किलोमीटर, और सबसे कम सीमा लगती है किसकी? बीकानेर की, तो इसकी है एक सौ अड़सठ किलोमीटर सीमा लगती है, ठीक है। इसकी सबसे कम से सबसे छोटे में अगर आप ट्रिक जानना चाहते हो तो इसकी ट्रिक हो जाएगी जब गंगा बीका, सर्वाधिक जैसलमेर, इसके बाद बाड़मेर, इसके बाद गंगानगर और इसके बाद किसके? बीकानेर की। तो ट्रिक क्या हो जाएगी? जब गंगा बीका, ठीक है। नेक्स्ट, तो राजस्थान के हमारे ज़िले लगते हैं चार ज़िले। उसी प्रकार से यहाँ से लगा करके यहाँ तक पाकिस्तान के भी ज़िले लगते होंगे, तो पाकिस्तान के हमारे साथ कितने ज़िले लगते हैं? नौ ज़िले, ठीक है। और इन नौ ज़िलों की हम ट्रिक देखें, यहाँ से लगा उत्तर से लगा करके ये दक्षिण तक हम नौ ज़िलों की ट्रिक देखनी है, तो वो ट्रिक है बहावल नगर की बहन ने रहीम की चुटकी को सुख स उमर थोपा, ठीक है। क्या है ट्रिक, वापस सुन लेना एक बार। बहावल नगर की बहन ने रहीम की चुटकी को सुख स उमर थोपा, ठीक है। तो इसमें बहावल नगर, तो बहावल नगर तो पहला जिला क्या हो जाएगा यहाँ पे? बहावल नगर, ठीक है। अगली है बहन, बहन से हो जाएगा बहालपुर, ठीक है। रहीम, रहीम से हो जाएगा रहीम यार खा। छुटकी, छुटकी को हम बोल देते हैं घुटकी, ठीक है। क्या? चुटकी को हम बोलते हैं घुटकी, ठीक है। सुख, सुख से हो जाएगा सुक्कुर। अगला है स, स से हो जाएगा संगर, और सुख में जो सु है उससे हो जाएगा सुक्कुर, और ख है उससे हो जाएगा खैरपुर, ठीक है। उमर, उमर से हो जाएगा उमरकोट, और अंत में है था, और था से हो जाएगा थार पारकर, ठीक है। तो ट्रिक क्या हो जाएगी? बहावल नगर की बहन ने रहीम की छुटकी को सुख स उमर थोपा, ठीक है। आपको हमारी ये ट्रिक कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है दोस्तों। हम आगे बढ़ते हैं राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा, ठीक है। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा कहाँ से प्रारंभ होती है? यहाँ से ये वाली जो सीमा है वो कौन सी सीमा है? अंतर्राज्यीय सीमा है, राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा की टोटल लंबाई कितनी है? तो चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा कितनी है? चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। ठीक है, तो कौन कौन कितने जिले कितने राज्यों से सीमा बनाता है? यह हो जाएगा पंजाब, यह हो जाएगा हरियाणा, यह हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यह हो जाएगा एमपी और यह हो जाएगा गुजरात। कितने राज्यों के साथ सीमा बनाता है राज, राजस्थान? पांच राज्यों के बारे में। ठीक है, तो अब इसमें सबसे ज़्यादा सीमा और सबसे कम सीमा वाले जिलों का अवरोही क्रम की एक ट्रिक देखें तो इसके हो जाएगी महज एक गज ऊपर। क्या हो जाएगी? महज एक गज ऊपर। ठीक है, म से हो जाएगा मध्य प्रदेश, ह से हरियाणा, ग से गुजरात, उ से उत्तर प्रदेश और प से पंजाब। तो सर्वाधिक सीमा कौन लगाता है? मध्य प्रदेश। कितनी सीमा लगाता है? तो वो है 1600 किलोमीटर। मध्य प्रदेश कितनी सीमा लगाता है? 1600 किलोमीटर। इसके बाद आता है हरियाणा। तो हरियाणा कितनी सीमा लगाता है? बारह सौ बासठ किलोमीटर। बारह सौ बासठ किलोमीटर हरियाणा सीमा लगाता है। इसके बाद आता है गुजरात, जिसकी सीमा लगती है एक हज़ार बाईस किलोमीटर। ठीक, इसके बाद आता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की सीमा कितनी लगती है राजस्थान से? तो वो है आठ सौ सतहत्तर kilometre, eight double seven kilometre Uttar Pradesh की सीमा लगती है राजस्थान के साथ। और पंजाब, अंत में पंजाब की सीमा लगती है एट्टी नाइन किलोमीटर। पंजाब की सीमा कितनी लगती है? एट्टी नाइन किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ठीक है, हम देखते हैं कि राजस्थान के कितने जिले और हमारे जो अंतर्राज्यीय सीमाएं हैं उनके कितने जिले आपस में सीमा बनाते हैं। सबसे देख पहले देखते हैं हम राजस्थान और पंजाब के कितने कितने जिले सीमा बनाते हैं। तो राजस्थान के दो जिले और पंजाब के दो जिले आपस में सीमा बनाते हैं। उसके बाद आता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के साथ राजस्थान के भी दो जिले और उत्तर प्रदेश के भी दो जिले सीमा बनाते हैं। ठीक है, ये वाले। अगला है गुजरात, और गुजरात के भी गुजरात के राजस्थान के साथ कुल छः जिले सीमा बनाते हैं और राजस्थान के भी छः जिले गुजरात के साथ सीमा बनाते हैं। ठीक है, इसके बाद आता है हरियाणा। हरियाणा के साथ राजस्थान के सात जिले सीमा बनाते हैं और हरियाणा का भी सात जिले सीमा बनाते हैं। इसके बाद आता है एमपी। एमपी के साथ राजस्थान के दस जिले सीमा बनाते हैं और एमपी के भी दस जिले सीमा बनाते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। राजस्थान का सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? ये वाला। ठीक है, ये वाला जिला है झारखंड, सॉरी जाला झालावाड़। ये वाला जिला कौन सा? झालावाड़, जो राजस्थान की सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। कितनी बनाता है? 520 किलोमीटर। और किसके साथ बनाता है? मध्य प्रदेश के साथ। और राजस्थान की न्यूनतम अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? तो वो हो जाएगा बाड़मेर, ये वाला। वो कितनी है? चौदह किलोमीटर।
ठीक है, अब देखते हैं राजस्थान के कुल जिले कितने, तो राजस्थान के कुल जिले कितने, तैंतीस जिले हैं राजस्थान के। ठीक है, और राजस्थान के अंतर्वर्ती जिले कितने हैं जो कि किसी भी राज्य या किसी भी देश के साथ सीमा नहीं बनाते, वो उनकी संख्या कितने, आठ। कौन कौन से देख लेते हैं अभी, नागौर, जोधपुर, ये वाला पाली, ये वाला राजसमंद, टोंक, दौसा, बूंदी, ठीक है, और अजमेर। ये पांच जिले किसी भी राज्य या देश के साथ सीमा नहीं बनाते। तो राजस्थान के सीमावर्ती जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी, तैंतीस में से आठ निकालने पर पच्चीस। ये वो सीमा, वो जिले हैं जिनकी सीमावर्ती जिले हैं राजस्थान के, पच्चीस जिले। ठीक है, और अब केवल और केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जिले कौन कौन से, केवल और केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जिले कौन से हैं, तो वो है जैसलमेर और बीकानेर। ठीक है, और राजस्थान के अंतर अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाले जिले की संख्या कितनी हो जाएगी, तो फिर तेईस हो जाएगी, क्योंकि ये सिर्फ केवल और केवल जैसलमेर के साथ सीमा बनाते हैं। अब ऐसे जिले जो अंतर्राज्यीय सीमा भी बनाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाते हैं, तो वो हो जाएगा एक तो गंगानगर, एक हो जाएगा बाड़मेर। ये पाकिस्तान के साथ सीमा भी बनाते हैं, पंजाब के साथ भी बनाता है, और बाड़मेर है वो पाकिस्तान के साथ सीमा बनाता है और गुजरात के साथ भी सीमा बनाता है। ठीक है, तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे वीडियो को शेयर करें। ठीक है दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।